ये आयुजिन निशिती, साहित, समाज और विमर्श को एक नए धरातर पर लाने की कोशिश है और इस कोशिश में हम सफ़र होंगे, ऐसा हमें पूर्ण बिश्वास है कारिकरम का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं आप मैं मंच पर आमंत्रित करना चाहूंगे आपके लिए शादाव अली जी की चन पंग्दियां जो उन्होंने पिछले लिटरेचर पेस्टिवल में कही थी कि बहुत कोमल है दिल, हम जजबें, इमान वाले हैं और रजना हमसे मत, हम एक अलब पहचान वाले हैं डॉक्टर एस फारुक हम अमेरिका में थे एक मॉल में वहां एक फिल्म थी आई मिलन की बेला और नाम तो उन्होंने वही लिखा आई मिलन की बेला जब उसका गाना चला तो उसका कैप्शन्स में इंग्विश में वह आ रहा था आई मिलन की बेला देखो आई गाना चला तो और ट्रांसलेट उन्होंने जो किया मेंटिंग सीजन हैस कम मेंटिंग सीजन हैस कम उसमें जो हीरो हीरो एक दूसरे के पीछे भाग रहे हैं तो हर जबान की अपनी बेचांट है कम लोग हैं ऐसे जो किसी जबान कुगा तर्जमा कर दें उसका अनुवाद कर दें आप में कहा संस्क्रित के बारे में कि संस्क्रित हो और कुछ जमले संस्क्रित में आप बोलते संस्क्रित भाशायाम वारता लाप्रम करिशेती गुफ्तू होती उसके अंदर ही देखिए लिटरेचर की यही एक खुसूसियत है कि हर जबान यह जबान जो है यह इनसान को अल्ला ने दी है जो मुख्तलिफ रह से गुफ्तू करती है जानवर की इसलिए जबान ने होती है उसकी जीव होती है यह हमारा बड़ा अल्मिया है बड़ा तुखदाई बात है कि जब हम लोग डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्तर कहता है जीव दिखलाओ और हम लोग जीव दिखलाना शुरू कर देते हैं चूँ चूँ करेगी कहीं के लिया ही तो बिल्ली है म्याओ म्याओ करेगी इनसान है कि एक ही खित्ते के अंदर पहाड में यह आप कमाउनी अलग है गड़वाली अलग है संस्कृत है उर्दू है हिंदी है पंजाबी है हर जबान का अपना लुट्फ है इंग्लिश है तो इस सब को मिलके यहां के लोग इस लिट्रेचर फेस्टिवल को एंजाए है और वो खुशी देखे खुशी जहे जब ही कि जब लोगों के अंदर अवेरनेस आए किसी चीज़ उसके बारे में उनको पता चले और जब पता ही नहों तो क्या करें सारी मताएं जिन्दगी दे कर खरीद लो सारी कमाई जिन्दगे की दे कर खरीद लो लेकिन सकून दिल तो कोई बेशता नहीं कोई नहीं बेशता नहीं यह तो आपको खुद अपनी मेहनत से लाना पड़ेगा और उसके लिए लिटरिचर है हम लोग बड़े खुशनसीम हैं कि हम लोग ऐसे खिते में पैदा होई जो आपने काँ जो रिच है हिंदुस्तान रिच है कल्चर से और लिटरिचर से बुराई जो है गाली अगर कोई किताबों में लिखे दे दे तो वो लिटरीचर में कहला यहां कोई अच्छी बाते लिखे हैं तो वो लिटरीचर एक बॉलाइज जह वो लिटरीचर नहीं कहला हम वहाँ पर गए तो हमने देखा जो उनकी करंसी थी उसके उपर एक पाइरेट एक जहाजी डाकू की फोटो बनी भी एक ट्रेजर चेस्ट खुलावा और एक सौर्ड उसने हाथ में लीवी एक बंद है एक टांड उसकी जो टूटी भी होती है उपना खड़ावाएं तो हमें बड़ा दाज्यब हुआ कि करंसी के उपर डाकू की फोटो तो हमने पूछा जो हमारे होश थे कि भी ये क्या है हमारे यहां तो महापुर्शों के फोटो होते हैं तो उसने कहा सा हमारे पूरवश तो यही थे हमारे यह एक आइलेंड था और आप हमारे म्यूजियम में जाई है आपको वही वहाँ पर शिप्स और वही चीज़ें बिलें लूट किलाते थे और किलाते थे तो हम लोग कितने खुशनसीर हैं दो चीज़ें इनसान को अपनी खुशी से नहीं पाता है वो दो चीज़ें क्या हैं एक तो उसके माबाब किसी से नहीं पूछा जाता है कि तुम्हें किस के घर पैदा होना है अगर यह पूछा जाता है तो गरीब आदमे को बच्चे ना मिलते हैं सब उबामा और क्रॉम के हाँ यह कीम जॉन के हाँ पैदा होने की बच्चे तो पहली चीज़ किसी से नहीं पूछा जाता है दूसरी चीज़ जो पूछी नहीं जाती वो है उसकी जाए पैदाईश कहा उसको पैदा होना है ये भी किसी से नहीं पूझे करता है ये खिसमत से मिलती हैं दोनों चीज़े अच्छे माबाब और अच्छी जगा तो हम लोग बड़े खुश खिसमत है कि हम लोग ऐसी जगा पैदा हुए है और हमें यहां से लिटरीचर मिल रहा है हमारे पूर वजों का शेर है कि बड़े शौक से इनी पत्थरों को शिकम से बांद के सो रहा हूँ बड़े शौक से इनी पत्थरों को पेट से बांद के सो रहा हूँ मुझे माल मुफ्त हराम है मुझे देत और इसके हरा यह हमारे जगा की सब्वेता है ये दूसरी जगह की सब़्ेता ऐशी मैं यहां पर इंसान को इंसान से महबत जो है वो सिखा जाए जाए यहां वसुदेव नकुटुम कम है यहां इहां अल्कल्क वे आलुल्लाह है यहां पूरा यूनिवर्स जो है वो इक इन्सानियत है एक कुल्बा है ये सिखलाए जाए और जब ये हम लोग समझ लेंगे तो सुसाइटी के अंदर हम लोग अच्छा ही पैदा करें हमारे मुलक को इस चीज की बड़ी ज़रूरत है और वो ऐसे लिटरिचर फेस्टिवल से ही आ सकते हैं कुछ हम भी बनाएं तेरे बिगड़े काम एठाक वतन तुझसे बने हैं हम भी तो ये वो काम यहां पर औराएं में मुबारख बाद देता हूं आप सब को देखिये किताब अकomezर इलबादी का शेयर है कि हमन किताबों को काबिली जबती समझते हैं हम उन किताबों को काबिले जबती समझते हैं जिने पढ़के बच्चे अपने बाब को खफ्ती समझते हैं ऐसी किताबे नहीं होने चाहिए जो आपस में नफ्रस सिखलाएं गुराई सिखलाएं लोगों में मार्पीट सिखलाएं देखिए माबाप की हिजद करना इंसान का फर्ज है अपनी जाए पैदाईश की हिजद करना ये फर्ज है लेकिन ऐसा बाप बनना चाहिए ऐसी माबाप बनना चाहिए कि उन के लिए जब बच्चे जब वो ना रहें तो बच्चे उनको अच्छाई से याद करें एक सहाब बड़े जालिम थे बड़े हर चीज़ लोगों को मार्क्रीट और छेंगना और समान उनकी जैदाद पबज़ा कर ले वो सब उनोंने जिन्दगी भर किया और उसके बाद उनकी डेथ हो रहर आदमी को मरना है अभी ये कहा कि बहुत से लोगों पुदा को नहीं मानत एक श्यर है कि तू समझ में तो आता है मगर नजर नहीं आता है ये तमाम रंग ये गुबारे उड़ाए गए ये वादिया तू समझ में तो आता है मगर नजर नहीं आता है मैं समझ गया यपिनल तेरी पहचान यही है तो खुदा तो है तो मौत भी हर शख्स को मौता नही तो वो उनकी है का इंतकाल हो गया मर गया तो उन बड़ी ज़दाद छोड़ गया तो बच्चे उनके बेटा था उसने सोचा गया मेरे बाप मेरे लिए छोड़ गया सब तो मैं कुछ ऐसा करूँ कि बाप वो लोग अच्छा ही से याद करें और वो जितना भी अच्छा काम करते हैं कहीं प्याओ लगवा दिया कहीं कुछ और स्कूल खोल दिया कहीं कुछ और काम करते हैं लोग ये कहते कि इतना अच्छा आदमी है इसका बाप कौन पुराद बेटा थे वो इतना अच्छा है बाप कितना बदमाश था बड़े उसने परेशान होगे हैं जो भी अच्छा काम करे बाप का नाम में लिख दे रोड़ के कि इतना अच्छा है देखो बाप का नाम बाप इतना बनमाज देखी तो उसने मश्वरा किया लोग उसने कोई रास्ता ऐसा बताईए कि मेरे फादर को चले के लोग अच्छा ही से याद करने लगी कि वो बहुत अच्छी थे ये कहने लगी मैं अपने लिए नहीं कर रहा है मैं चाहता हूँ कि मेरे बाप को लोग अच्छा है तो उसने किसी ने मश्वरा देखी कि आप ये की तरीका है क्या तरीका है कि आप अपने बाप से भी बूरे हो जाएंगे सब लोग कहेंगे इस से चत्रस कबाप जाएंगे हमें वो रास्ते नाख जाएंगे कि हम इस आने वाली जनरेशन जो यहां पर बैटी हुई है जिनके बारे में आप यह कह रहे ही थी शुरुआत में कि यह है टॉर्च बेरर यह बैटन बेरर है यह देश को आगे ले जाएंगे यह अच्छी बात है इन किताबों से सीखें और हम लोगों के बाल सफेद हो रहे यह सफेद जो है बाल यह पहचान है इस चीज़ के अल्ला ने यह खुदरत को यह दिया यह सफेद बाल हो तो यह अमन की इस की पहचान हो जाएंगे हम सफेद बालों में भी जगड़ा से खलाने थे इसलिए लोग कहते हैं कि रास्तों कहां गए वो लोग जिने हम आते जाते आदाब करते थे जो कहते थे कि जीते रहे वो दूआ देने वाले लोग ने नदर आते सफेद बाल है लेकिन रंके हरा अदमी में सोचता है कि अभी दूआ देने का वाखनी आए बाकी है अब बेशेख को हसरत गुना की बाकी है अब बेशेख को हसरत गुना की मूबी सिया करेगा अच्छाई सिखनी है हमने समझना है कि नेचर ने क्यों किया क्यों बाल सफेद इंगलिश में ग्रेखेद क्यों सफेद अगर आपके वाइट है तो राउंग इंगलिश हो जाएगा वोई ट्रांसलिशन इंगल बी रॉंग वाइट इस कि उस कंट्री में जहे वो ग्रेव होते बाल सफेद नहीं होते हैं ब्लांसे ग्रेव हमारे आख काले से सफेद हो जाते हैं तो हमें समझना चाहिए कि भी हमारे बाल सबेल हो रहे तो हमें बच्चों को दुआए देनी चाहिए तो मैं इसी बात से अपने बात रिकम करता हूँ